नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल न्यू डोडिया वेट्स क्लब में। आज मैं आपके सामने एक बेहतरीन video लेके आया हूं, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं hitek bolus, जो कि आइवरमेक्टिन, जिसमें सॉल्ट होता है आइवरमेक्टिन, और इसमें 80 एम जी पाया जाता है। तो आज मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी इस video के द्वारा बताने वाला हूं। इसका हमें कौन सी बीमारी में उपयोग करना चाहिए, कब करना चाहिए और कितनी मात्रा में उपयोग करना चाहिए, क्या प्रेगनेंसी में सेफ है या नहीं, हमें प्रेगनेंसी में देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, यह सारी जानकारी आपको इस video के द्वारा मिलने वाली है। आप video को स्किप करके ना देखें, video को पूरा देखें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाएं। video पसंद आए तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। आइए video शुरू करते हैं। मैं आपको बता देता हूं आइवरमेक्टिन क्या-क्या काम करता है। तो आइवरमेक्टिन किलनी, जूं, पिस्सू को जो पशुओं के शरीर पे पाए जाते हैं, इनका खात्मा करते हैं। पशुओं के शरीर पे जितने भी प्रकार के जीव पाए जाते हैं, बाहरी और आंतरिक दोनों प्रकार के परजीवियों को नष्ट करने के काम करती है। इसमें क्या रहता है, त्वचा के रूखेपन को भी यह ठीक करती है। यदि पशु की त्वचा रूखेपन आ जाता है तो उसको भी ठीक करने का काम करता है आइवरमेक्टिन। एवं पेट के अंदर के समस्त कीड़ों जैसे राउंड वर्म, लंग वर्म एवं टेप वर्म के लिए अत्यंत लाभकारी दवा है। यह क्या है, पशुओं में आंतरिक परजीवी और बाहरी परजीवियों को समूल नष्ट करती है। इसका उपयोग हम यदि पशुओं की त्वचा डल हो जाए, रूखापन आ जाए, उस कंडीशन में भी हम इस बोलस का प्रयोग करेंगे तो बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। यदि पशुओं के शरीर पे सफ़ेद चकत्ते बन जाते हैं या सफ़ेद निशान बनने लगे, उस कंडीशन में भी हमें पशुओं को यह देना चाहिए। यदि हम उस कंडीशन में पशुओं को देते हैं तो बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलता है। यदि पशुओं को खाज हो जाए, खुजली हो जाए, उस कंडीशन में भी हम इस बोलस का प्रयोग करेंगे तो हमें बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। और एक बार यदि हम खुजली में इसको दे देते हैं तो खुजली पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी और पशु बहुत ही जल्दी रिकवर हो जाएगा। इसलिए हमें खाज या खुजली जब भी पशुओं को हो जाए उस कंडीशन में भी हमें इसको देना चाहिए। यदि पशुओं की चमड़ी खुरदुरी हो जाए उस कंडीशन में भी हम इस बोलस का प्रयोग करेंगे तो बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। यदि पशुओं के शरीर में चर्म रोग हो जाए, किसी भी तरह के चर्म रोग हो, उस कंडीशन में भी हमें इस बोलस का उपयोग करना चाहिए। यदि हम उस कंडीशन में इसका उपयोग करेंगे तो पशु बहुत ही जल्दी रिकवर, रिकवर हो जाएगा और पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा।
यदि पशुओं की चमड़ी में चमक खत्म हो जाती है या चमक हमें दिखाई नहीं देती है, उस कंडीशन में भी हम इस बोलस का प्रयोग करेंगे तो पशुओं के शरीर पर बेहतरीन चमक के लिए हम इस बोलस का प्रयोग कर, कर सकते हैं। तो पशुओं के शरीर पर हमें शाइनिंग दिखाई देने लगेगी यदि हम इसका प्रयोग करेंगे तो। इस प्रकार यदि हम पशुओं में इस बोलस का प्रयोग करेंगे तो बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। बड़े पशुओं में हम इसका प्रयोग डिवर्मिंग में भी करवा सकते हैं। यदि पशु प्रेग्नेंट है तो हमें पशुओं की इससे डिवर्मिंग करवा सकते हैं, कहीं किसी तरह का नुकसान हमें देखने को नहीं मिलेगा। यह क्या है, एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम है जो पशुओं में कहीं किसी तरह का नुकसान नहीं करती है और नहीं किसी प्रकार की गर्मी करती है, इसलिए हम सभी तरह के पशुओं में इसका प्रयोग कर सकते हैं। इस बोलस की डोज मैं आपको बता देता हूँ, 400 केजी का यदि पशु है तो हम उसे यह पूरी बोलस देंगे, कहीं किसी तरह का नुकसान हमें देखने को नहीं मिलेगा। यदि पशु 200 केजी का है तो हम आधी आधी बोलस दे सकते हैं, कहीं किसी तरह का नुकसान हमें देखने को नहीं मिलेगा। हम उस हिसाब से पशुओं को देंगे तो बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। और हमें इस बोलस का प्रयोग खाली पेट करना है। यदि हम सुबह खाली पेट देते हैं तो हमें पशुओं में बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा और चमत्कारिक रिजल्ट देखने को मिलेगा। अभी मैं बता देता हूँ, यदि हमें प्रेगनेंसी में कौन सी स्टेज में हम इसको दे सकते हैं, तो प्रेगनेंसी में हम किसी भी स्टेज में प्रयोग कर सकते हैं, कहीं किसी तरह का नुकसान हमें देखने को नहीं मिलेगा। यदि पशु एक महीने का गाभिन है तो भी दे सकते हैं और लास्ट स्टेज में है तो भी दे सकते हैं। हम यदि लास्ट स्टेज में पशुओं की डिवर्मिंग करवाते हैं तो उसके लिए यह बोलस बेहतरीन रहती है, कहीं किसी तरह का नुकसान हमें देखने को नहीं मिलेगा तो हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। लगभग लगभग हम पशुओं में कहीं किसी तरह का नुकसान हमें देखने को नहीं मिलेगा और इसका बेहतरीन रिजल्ट है। यह क्या है, वीरबेक कंपनी की आती है और बहुत ही बढ़िया रिजल्ट अभी तक इसका देखने को मिला है और कहीं किसी तरह का साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिला है और खिलाने में भी आसान है और ज़्यादा बड़ी बोलस भी नहीं होने के कारण पशुओं को आसानी से खिला सकते हैं, कहीं किसी तरह का नुकसान हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो लगभग लगभग हम सभी तरह के आंतरिक और बाहरी परजीवियों को नष्ट करने के लिए इस बोलस का हम उपयोग कर सकते हैं। साथियों, आपको ये video कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। video पसंद आए तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।